हाँ देखिए बेटा अब हमें इसको प्रूव करना है बाइजेक्टिव। देखिए बाइजेक्टिव के लिए पहले वन वन प्रूव करूँगी। सबसे पहले वन वन कैसे प्रूव करने हैं, हम मान लेते हैं let f of x one बराबर क्या है f of x two, x one की वैल्यू क्या आएगा x one minus two x one minus three बराबर टू के लिए x two minus two x two minus three ये हो जाएगा। आर पर गुना कर देंगे, एक्स वन माइनस टू की गुना कर दूंगी एक्स टू माइनस थ्री के साथ, एक्स टू माइनस टू की गुना कर दूंगी एक्स वन माइनस थ्री के साथ। अब देखिए मैंने इसकी इससे गुना करी तो एक्स वन एक्स टू, इसकी इससे गुना करी तो minus three x one minus के two x two minus minus plus के छः। अब इसकी इससे गुना करी तो एक्स वन एक्स टू, इसकी इससे गुना करी माइनस के टू एक्स वन माइनस के three x two minus minus plus के छः। अब देखिए एक्स वन एक्स टू से x one x two cancel, six से सिक्स कैंसिल। अब देखिए ये बचा माइनस का थ्री एक्स वन माइनस का टू एक्स टू माइनस का टू एक्स वन और माइनस का थ्री एक्स टू। अब हम क्या करेंगे, एक्स वन रकम को एक तरफ कर देंगे, माइनस का टू एक्स वन इधर आके प्लस का टू एक्स वन माइनस के थ्री एक्स टू है माइनस का टू एक्स टू इधर आके प्लस का टू एक्स टू, टू है बेटा ये। अब देखिए तीन में से दो गया एक एक्स वन और तीन में से दो गया एक x two, minus minus cancel. तो हमें हमने लेके चले थे एफ ऑफ एक्स वन बराबर एफ ऑफ एक्स टू और हमने प्रूव कर दिया एक्स वन बराबर एक्स टू, तो ये हमारा क्या हो गया बेटा वन वन। नेक्स्ट देखिए मैं मान लेती हूँ ऑन टू के लिए लेट वाई बराबर है एक्स माइनस टू डिवाइड में एक्स माइनस थ्री। अब इनकी क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूंगी, वाई की गुना एक्स माइनस थ्री के साथ बराबर एक्स माइनस टू, आर पर गुना करूंगी तो वाई की एक्स से वाई एक्स माइनस का थ्री वाई माइनस का एक्स प्लस का दो बराबर जीरो। अब देखो हम इन दोनों में क्या कॉमन है, एक्स ब्रैकेट में बचा वाई माइनस वन और ये इधर आएगी तो थ्री वाई माइनस के दो, तो एक्स की वैल्यू आ गई थ्री वाई माइनस दो डिवाइड में वाई माइनस वन। तो हमारे पास एफ पुट कर देंगे एफ एक्स में वाई एक्स की वैल्यू एक्स माइनस दो एक्स माइनस थ्री में। देखिए जहाँ पे भी एक्स है वहाँ पे पुट करूँगी थ्री वाई माइनस दो डिवाइड में वाई माइनस वन। देखिए वो माइनस का दो है, एक्स की जगह थ्री वाई माइनस दो डिवाइड में वाई माइनस वन और माइनस के क्या है थ्री। अब मैंने एलसीएम ले लिया वाई माइनस वन, तो थ्री वाई माइनस दो माइनस का दो, अब मैंने एलसीएम लिया तो टू वाई और माइनस माइनस प्लस का दो, ऐसे ही हमने इसमें एलसीएम ले दिया। तो ये हमारी रकम देखिए बेटे थ्री वाई से थ्री वाई कट गया, थ्री में से टू गया वन और वाई माइनस वन से वाई माइनस वन कैंसिल हो गया। ये क्या गया थ्री वाई में से टू वाई गया तो वाई, दो से दो कैंसिल, तो क्या बचा वाई डिवाइड में वन वाई आ गया जो कि ऑन टू हो गया, तो हम इसको बाइजेक्टिव लिख देंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव बेटा इसमें हमारे टोटल क्वेश्चन थर्टी एट है। अब हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव पे। देखिए हमें दे रखा है एक्स स्क्वायर डिवाइड में x square plus six x minus three d x. देखिए ऊपर नीचे सेम डिग्री है, जब सेम डिग्री हो या ऊपर बड़ी हो तो हम डिवाइड करते हैं, तो एक्स स्क्वायर अंदर x square plus six x minus three बाहर, पहले वन पे जाएगा तो x square plus six x minus three. अब देखिए ये एक्स स्क्वायर से x square cancel, minus minus six x plus का थ्री, तो ये आ गया हमारे पास वन पे चला गया one plus minus six x plus three. देखिए सॉरी यहाँ लिखा हुआ है मैंने, इन दोनों में मैंने क्या करा थ्री कॉमन ले लिया, three minus two x plus one divide में है x square plus six x minus three d x. अब देखिए ये तीन बाहर है, minus two x plus one divide में है x square plus six x minus three. अब देखो बेटा इसमें मैं क्या मान लूँगी, देखो इस रूल को हम कब लगाते हैं, जैसे नीचे वाले का डेरिवेटिव करो, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या आएगा टू एक्स और इसका डेरिवेटिव क्या आएगा सिक्स। हमने देखा सेम ऊपर वाला नहीं बन रहा, तो उसमें हम ये मेथड लगाएंगे। देखो ऊपर वाला बाहर पी गुना में d by d x of नीचे वाले का और प्लस में क्यू, ये हमारा फॉर्मूला होता है। अब देखो minus two x plus one बार है पी, बताइए इसका डेरिवेटिव क्या बनेगा, टू एक्स प्लस सिक्स और प्लस में क्यू। अब मैं यहाँ पे कंपेयर करूँगी कोफिशिएंट ऑफ एक्स, यहाँ पे एक्स के साथ क्या है माइनस के दो, यहाँ पे एक्स के साथ क्या बनेगा टू पी, है ना, तो यहाँ से दो से दो कैंसिल, पी की वैल्यू क्या आ गई माइनस वन। अब मैं कंपेयर करूँगी कॉन्स्टेंट का कोफिशिएंट, कॉन्स्टेंट क्या है यहाँ पे वन, यहाँ पे क्या आएगा सिक्स पी प्लस में क्यू। अब हम वैल्यू पुट कर देंगे इसमें, देखिए वन बराबर सिक्स गुना में पी की वैल्यू माइनस वन बराबर क्यू, माइनस का छः इधर आके प्लस का छः, तो क्यू की वैल्यू आ गई सात। अब हम इसमें वैल्यू पुट कर देंगे, देखिए माइनस वन पी की value two x plus six, P की वैल्यू पुट कर दी two x plus six divide में जो हमने डेरिवेटिव लिया था x square plus six x minus three. अब क्यू की वैल्यू पुट कर दी सात डिवाइड में जिसका डेरिवेटिव लेना था x square plus six x minus three. अब देखिए ये रकम एज इट इज और इसको मैं कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड बनाऊंगी। देखिए सात डिवाइड में एक्स स्क्वायर दो गुना में एक्स। अब मैं क्या करूँगी, देखिए बी को पहचानूंगी, छः है, छः के टुकड़े क्या बनेंगे तीन दूनी छः, तो बी का स्क्वायर जोड़ भी दूंगी, बी का स्क्वायर घटा भी दूंगी और माइनस का तीन ऑलरेडी हमारे पास है। अब हम देखेंगे यहाँ से यहाँ तक ये ए प्लस बी का स्क्वायर बन गया, तो ये नीचे आएगा ए एक्स प्लस थ्री का स्क्वायर माइनस तीन का स्क्वायर कितना होता है नौ और माइनस का तीन है, तो कितने हो गए ये माइनस के बारह, माइनस बारह को रूट बारह का स्क्वायर लिख दूंगी। अब मैं आ, क्या करूँगी बेटा, नीचे वाले पूरे को टी मानूंगी, x square plus six x minus three को टी माना, एक्स स्क्वायर का two two x six x का क्या आ जाएगा सिक्स, डी एक्स बराबर डी टी, तो ये ऊपर वाला तो बन गया माइनस बाहर माइनस का डी टी और नीचे वाला आ गया टी प्लस में सात बाहर, ये हो गया x square minus a square का फॉर्मूला। वो क्या होता है one by two a log of x minus a divide में एक्स प्लस ए, तो वन अपॉन में टू गुना में ए कितना है रूट बारह, लॉग ऑफ एक्स, एक्स क्या है एक्स प्लस थ्री माइनस का ए क्या है रूट बारह डिवाइड में एक्स प्लस थ्री प्लस में रूट बारह। अब देखो ये सात बटे में टू, बारह को लिख दूंगी चार गुना में तीन, log of x plus three, बारह के टुकड़े होते हैं चार गुना में तीन, चार का रूट कितना होता है दो, तो ये टू रूट थ्री हो गया। बारह का टुकड़े होते हैं चार गुना में तीन, चार का रूट कितना होता है दो, टू रूट थ्री हो गया ये। और ऐसे मैंने इसको तोड़ दिया चार गुना में तीन और उसका रूट दो बाहर लिया तो दो दूनी कितने हो गए चार रूट थ्री। तो बेटा ये हमारा आंसर आ गया। इस वैल्यू को हम इक्वेशन नंबर फर्स्ट में पुट करेंगे। देखिए इक्वेशन नंबर फर्स्ट देखिए हमने यहाँ छोड़ी थी, इक्वेशन नंबर फर्स्ट यहाँ छोड़ी थी एक्स प्लस में थ्री इंटू इसका आंसर जो है हम पूरा लिख देंगे। देखिए ये पूरा आंसर हमारा आ चुका है एक्स प्लस में थ्री इंटू में दिस वन, ये हम पूरा आंसर लिख देंगे, ये आपका आंसर हो जाएगा। अब देखिए बेटा हम आगे क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स पे, पहले मैं आपको स्क्रीन पे दिखाती हूँ क्वेश्चन। हमारे टोटल थर्टी एट क्वेश्चन है बेटा। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, एक स्ट्रीट लैंप है जो कि दोनों एक दूसरे से 600 फीट अपार्ट हैं। जो लाइट है at distance d from the first, पहला जो लैंप है उससे जो लाइट की इंटेंसिटी आ रही है वो कितनी है? हज़ार डिवाइड में डी का स्क्वायर। और दूसरा जो लैंप है उससे जो लाइट आ रही है उसकी इंटेंसिटी है 125 बटे में डी का स्क्वायर, और वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल किसके है? स्क्वायर ऑफ डिस्टेंस के, वो तो हमें दिखाई दे रहा है। तो हम इनके कंबाइंड बताने, कंबाइंड में क्या करेंगे, हम इन दोनों का प्लस कर देंगे इंटेंसिटी के लिए। देखिए ये दो लैंप है, इन दोनों के बीच की दूरी है 600। मान लीजिए इसकी दूरी यहाँ, ये एक पॉइंट है जहाँ से इनकी दूरी को देखना है, अगर ये एक्स है तो ये कितना बचेगा? 600 माइनस एक्स। तो इसलिए मैं इन दोनों की को जोड़ दूंगी। देखिए अब मैंने इस क्वेश्चन को कैसे सोल्व आउट कर रखा है। देखिए आई एक्स ये हमें दे रखा है बेटा हज़ार बटे में एक्स का स्क्वायर, अगला हमें दे रखा था 125 बटे में डी का स्क्वायर। अब बताओ उसकी डिस्टेंस कितनी बची है? मान लो एक लैंप यहाँ पे है, एक लैंप यहाँ पे है, मान लो ये एक पॉइंट है जहाँ से हमें देखना है, मान लो इन दोनों के बीच की दूरी के दे रखी हमें 600 मीटर, तो मान लीजिए ये वाली दूरी है एक्स, तो ये कितनी बची? 600 माइनस एक्स बची। तो ये हमें दे रखी थी हज़ार बटे में डी का स्क्वायर। बताइए पहले लैंप की डी कितनी है? एक्स, दूसरे और ये दे रखी थी 125 बटे में डी का स्क्वायर, दूसरे लैंप की डी कितनी है? 600 माइनस एक्स और उसका स्क्वायर। अब हम क्या करेंगे, हज़ार गुना में एक्स की पावर प्लस के दो ऊपर रख के माइनस के दो, 125 और 600 माइनस एक्स की पावर प्लस के दो ऊपर रख के माइनस का दो। अब देखिए पहला डेरिवेटिव निकालेंगे, हज़ार बाहर, रूल क्या होता है, पहले पावर बाहर तो माइनस के दो बाहर, फिर माइनस दो माइनस एक हो गया ये, प्लस में 125 माइनस के दो पावर बाहर, छः सौ माइनस एक्स की पावर माइनस दो माइनस वन, फिर छः सौ माइनस छः सौ का डेरिवेटिव जीरो माइनस एक्स का माइनस वन। अब देखिए ये बना हज़ार को माइनस दो से गुना किया माइनस के दो हज़ार, एक्स की पावर बची माइनस के तीन जो नीचे के प्लस के हो गई, और ये बचे बेटा माइनस का टू फिफ्टी को माइनस वन से गुना किया प्लस के टू फिफ्टी डिवाइड में छः सौ माइनस एक्स की पावर बटे में तीन। अब देखिए ये बना माइनस का दो हज़ार बटे में एक्स की क्यूब, ये आया ढाई सौ डिवाइड में छः सौ माइनस एक्स की क्यूब। अब हम इसको ऊपर ले आएंगे डबल डेरिवेटिव के लिए, इसकी पावर आ गई ऊपर आके माइनस तीन, इसकी भी आ जाएगी माइनस के तीन। अगेन डेरिवेटिव करूँगी तो माइनस के दो हज़ार बाहर, माइनस के तीन बाहर, फिर एक और पावर माइनस हुआ तो माइनस का फोर, ये ढाई सौ बाहर है, माइनस तीन बाहर, छः सौ माइनस एक्स की पावर एक और कम हुई तो माइनस के चार, फिर माइनस एक्स का डेरिवेटिव माइनस का वन। अब देखिए ये आ गया बेटा हमारे पास माइनस माइनस प्लस, दो हज़ार को तीन से गुना किया तो छः हज़ार, एक्स की पावर चार नीचे आके प्लस। अब देखिए माइनस माइनस प्लस, ढाई सौ को तीन से गुना किया साढ़े सात सौ, डिवाइड में छः सौ माइनस एक्स की पावर प्लस के चार। अब हम क्या करेंगे, फर्स्ट डेरिवेटिव के लिए हम पहले डेरिवेटिव को जीरो के बराबर रख देते हैं। पहला डेरिवेटिव आया था हमारा माइनस के दो हज़ार बटे में एक्स की क्यूब, ढाई सौ बटे में छः सौ माइनस एक्स की क्यूब, उसको जीरो के बराबर रखा। अब ये प्लस की रकम है इधर रखे माइनस, माइनस से माइनस कट गया, ढाई सौ से बेटा पूरा का पूरा ये आठ पे कट गया, तो आठ बटे एक्स की क्यूब और वन बटे में छः सौ माइनस एक्स की क्यूब है। अब मैंने क्या किया, दोनों तरफ क्यूब रूट ले लिया, ये बटा दो बटे एक्स की क्यूब गुना में एक बटे तीन है, ये एक बटे छः सौ माइनस एक्स की तीन गुना में एक बटे तीन है, तीन से तीन कैंसिल, दो बटे एक्स बराबर है वन बटे में छः सौ माइनस एक्स। हम हम आर पर गुना कर देंगे, छः दूनी बारह सौ माइनस का दो एक्स बराबर है एक्स के, माइनस का दो एक्स इधर आके प्लस का दो एक्स, एक्स में दो एक्स जोड़ा तो थ्री एक्स, एक्स की वैल्यू आ गई चार सौ। अब देखिए बेटा डबल डेरिवेटिव में हम वैल्यू पुट करके देखेंगे मैक्सिमा या मिनिमा के लिए, तो छः छः हज़ार बटे में एक्स की फोर है, साढ़े सात सौ डिवाइड में छः सौ माइनस एक्स की पावर फोर है, ये हमारा डबल डेरिवेटिव की वैल्यू आई थी। अब हम यहाँ पे एक्स की वैल्यू चार सौ पुट कर देंगे, चार सौ की पावर चार, छः सौ माइनस चार सौ की पावर चार। मुझे बताइए छः सौ में से चार सौ गया क्या आएगा, दो सौ, दो सौ की पावर चार, इसको काटूंगी तो पॉजिटिव और इसको इससे काटूंगी तो भी पॉजिटिव, पॉजिटिव में जोड़ूंगी तो क्या आएगा पॉजिटिव, तो पॉजिटिव वैल्यू आती है सेकंड डेरिवेटिव की, तो वो क्या देता है हमें मिनिमम वैल्यू, क्या देता है मिनिमम वैल्यू। और वैल्यू निकालने के लिए हम एफ एक्स में पुट करते हैं, किसमें पुट करते हैं, एफ एक्स में। तो आई एक्स हमारा ये था, इसमें हम एक्स की जगह क्या पुट कर देंगे चार सौ, तो हज़ार चार सौ गुना चार सौ, एक सौ पच्चीस, छः सौ माइनस चार सौ, छः सौ में से चार सौ गए दो सौ गुना में स्क्वायर है तो बेटा दो बार लिख देंगे, इसको काट पीट के हमारा ये आंसर आ जाएगा जो, जो कि बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है बेटा, अब हम आगे क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन पे देखिए हमारा टोटल थर्टी एट क्वेश्चन है इसमें, आ, इसकी तीन चार वीडियो बन चुकी है इस वाले पेपर की, ठीक है, तो आप इसको प्रिपेयर कर लेना अच्छे से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक फैमिली है जिसमें दो फैमिली है जिसमें ए और बी नाम है उनके। फैमिली ए में तो चार वुमन है, चार मैन है, चार वुमन है और चार चिल्ड्रन है। और फैमिली बी में दो वुमन मैन, दो वुमन और दो चिल्ड्रन है। और हमें कह रखा है कि डेली जो रिक्वायरमेंट है कैलोरी की, एक आदमी के लिए चौबीस सौ, औरत के लिए उन्नीस सौ और बच्चे के लिए अठारह सौ। और प्रोटीन की रिक्वायरमेंट है forty five gram, fifty five gram and thirty three gram. तो हमें रिप्रेजेंट करने हैं कैलोरी और प्रोटीन को मैट्रिक्स फॉर्म में, और फिर हमें फैमिली ए की कंजप्शन और फैमिली बी की निकालनी है। फिर हमें अगर पाँच परसेंट दे रखी हो, इंक्रीज हो जाए तो वो हमें इसको सोल्व आउट करना है। देखिए बेटा इस क्वेश्चन को हम कैसे करेंगे, बिल्कुल ही ईजी क्वेश्चन है। देखिए देखिए अब हमें दे रखा है फैमिली ए। फैमिली ए की रिक्वायरमेंट क्या है, मैन के चार आदमी हैं, चार औरत है और चार बच्चे हैं। फैमिली बी में क्या है, दो आदमी, दो औरत और दो बच्चे। तो डेली कैलोरी फॉर मैन के लिए हमें चौबीस सौ दे रखी है, एक वुमन के लिए दे रखी है हमें उन्नीस सौ, एक चिल्ड्रन के लिए दे रखी है हमें अठारह सौ। ये हमें गिवन है। और बेटा प्रोटीन फॉर मैन दे रखा है हमें पैंतालीस ग्राम, वुमन के लिए दे रखा है पचपन ग्राम और चिल्ड्रन के लिए दे रखा है हमें थर्टी थ्री ग्राम। अब हमें इसको मैट्रिक्स में फॉर्म करना है। देखिए बेटा हम जो फैमिली में जो बच्चे हैं उसको मैट्रिक्स में बना लेंगे। देखो चार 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 और ये क्या है दो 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 दे रखा है हमें, इसको हमने बना दिया चार चार चार, सॉरी क्या बना दिया चार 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 दो दो दो। और इसको मैंने फैमिली को एफ नाम दे दिया, आर का मतलब रिक्वायरमेंट, एफ और आर रिक्वायरमेंट की फैमिली। ये कैलोरी है और ये प्रोटीन है, कैलोरी दे रखी थी हमें ये और ये प्रोटीन दे रखी थी, इसको मैंने वैल्यू पुट कर दी है। अब देखिए अब रो बाई कॉलम गुना करेंगे, एफ गुना में आर, तो अब बताइए रो की पहली रो की पहले दोनों कॉलम के साथ गुना करेंगे, चार की गुना करी चौबीस सौ के साथ, फिर चार की गुना करी उन्नीस सौ के साथ, फिर चार की गुना कर दी अठारह सौ के साथ, फिर मैंने चार की गुना कर दी पैंतालीस के साथ, फिर चार की गुना कर दी मैंने पैंतीस के साथ, फिर चार की गुना कर दी तैंतीस के साथ। ऐसे ही ये दो गुना में चौबीस सौ, दो गुना में उन्नीस सौ और दो गुना में अठारह सौ। ऐसे ही ये दो गुना में पैंतालीस, दो गुना में पचपन, दो गुना में तैंतीस, इसको हम लिख देंगे। अब देखिए बेटा हम इसको सोल्व आउट करेंगे। देखिए ये हमारी वैल्यूज आ जाएंगी सोल्व करके, ये फैमिली ए की हो गई और ये फैमिली बी की हो गई, आ, ये हमारी रिक्वायरमेंट हो गई। आगे देखिए बेटा इसी में जैसे आगे सोल्व कर रखा है मैं उसको आपको बताती हूँ वो कैसे सोल्व आउट है।
पेज नंबर हम जाते हैं सीधे नाइनटीन पे। देखिए उस सॉल्यूशन में हमें क्या गिवन है, देखिए बेटा, देखिए बेटा थर्ड पार्ट मैंने कॉपी पे सोल्व नहीं कर रखा, आ, इसको मैं आपको इसी में बताऊंगी। देखिए हमें क्या रखा है, पाँच परसेंट और हो गई है, मतलब कम हो गई है, तो चौबीस सौ तो थी पहले, फिर मैंने प्रोटीन के जो ये कैलोरी की रिक्वायरमेंट पर पाँच परसेंट और देखो कैलोरी तो कम हो रही है, प्रोटीन बढ़ रहा है, तो कैलोरी पाँच परसेंट कम हो रहा है, तो टोटल का कम हो रहा है, इसलिए चौबीस सौ में से पाँच परसेंट घटा दूंगी और पाँच परसेंट किसको जोड़ दूंगी बेटा, यहाँ पे देखो प्रोटीन को जोड़ दूंगी, तो पैंतालीस में उसका पाँच परसेंट जोड़ दिया। मुझे बताइए चौबीस सौ गुना में पाँच बटे सौ, सौ से सौ घट जाएगा, चौबीस सौ को पाँच से गुना करेंगे तो क्या आएगा बारह, एक सौ बीस है ना, चौबीस को पाँच से गुना करेंगे तो चौबीस सौ में से एक सौ बीस गया और इसमें ये जुड़ेगा बेटा, तो इसको सोल्व करके हमारी ये मैट्रिक्स आ जाएगी। फिर हम इस मैट्रिक्स को नाम आर डैश नाम दे रखा है हमने, क्या नाम दे रखा है, आर डैश, और अगेन हम वैसे ही निकाल लेंगे इसकी। और हम जानते हैं ए बी गुना में बी बराबर होता है, ऐसे ही बी ए गुना में ए बराबर होता है, और A square plus B square क्या होता है, ए गुना में ए गुना में बी गुना बी, तो इन दोनों का जोड़ दिखा रखा है ए प्लस बी, तो आप दोनों रिक्वायरमेंट को देख लेंगे, ठीक है। बस इसको आप ऐसे ही सोल्व करना है और बाकी कुछ नहीं है। नेक्स्ट देखिए भाई, हमें क्या रखा है, to reach the appliance of probability a maths teacher arrange a surprise game. एक मैथ्स टीचर होता है जो अपने बच्चों के लिए गेम सरप्राइज कर रहा है और उसने अरेंज किया है पांच बच्चों को। देखिए इनके नाम देखिए बच्चों के, गोविंद, गिरीश, विनोद, अभिषेक और अंकित, ये नाम है। और उसने एक बाउल लिया टिकट्स का और टिकट में बेटा नंबर डले हुए हैं एक से लेकर पचास, और वो स्टूडेंट को बोलता है वन बाय वन आपको टिकट उठानी है साइमल्टेनियसली, का मतलब एक साथ बाउल से उठानी है, और इस टिकट को आफ्टर नोटिंग द नंबर फिर आपको रिप्लेस करना है। और ये कैसे इवेंट है, अन इंडिपेंडेंट इवेंट है, क्योंकि एक का होना दूसरे पे डिपेंड नहीं है। तो देखिए हम कैसे निकालेंगे। पहला केस था हमें, देखिए बेटा इसको मैंने कॉपी पे सोल्व कर रखा है ठीक से। देखिए हमारे नंबर है बेटा एक से लेकर पचास। सबसे पहले पहले मैं एक से लेकर पचास में प्राइम नंबर देखूंगी। प्राइम नंबर आपको पता है टू से शुरू होता है, two three five seven eight eleven thirteen seventeen nineteen, इस तरीके से करते करते फोर्टी सेवन पे मैं आ गई। तो मैंने टोटल काउंट किए कितने नंबर आए हमारे, पंद्रह। ऐसे ही हमें अगला बताना है मल्टीपल ऑफ फोर, तो फोर की टेबल वाले नंबर लिख दिए हैं बेटा मैंने, चार आठ बारह सोलह बीस चौबीस अट्ठाईस बत्तीस छत्तीस चालीस चौवालीस अड़तालीस, कितने नंबर हो गए टोटल बारह। अब हमें रिक्वायर्ड प्रोबेबिलिटी बतानी है कि दो टिकट निकालनी है, इसलिए दो गुना में प्राइम नंबर प्लस में multiple of four. Prime number कितने हैं पंद्रह, पंद्रह बटे में टोटल पचास। अब एक टिकट में निकाल निकालने के बाद रिप्लेस नहीं करनी है हमें, इसलिए अब मल्टीपल ऑफ फोर कितने बचे हैं बारह। अब टोटल टोटल टिकट एक तो उठा ही चुकी हूँ बेटा मैं पचास, तो अगली टिकट क्या है फोर्टी नाइन, क्योंकि टोटल कम हो चुकी है, और इसको हम काट पीट के सोल्व कर लेंगे। नेक्स्ट हमें निकालना है, पहला पहली टिकट पे दिखाई इवन नंबर और अगली पे दिखाई ओड नंबर। अब आपको पता है टोटल नंबर पचास है, जिसमें से आधे इवन है और आधे कैसे ओड, तो इवन कितने हो गए पच्चीस, ओड भी कितने हो गए पच्चीस। तो पहली प्रोबेबिलिटी आएगी पच्चीस बटे पचास, अगली आएगी पच्चीस बटे एक टिकट कम हो गई उनचास, क्योंकि पहली टिकट मैं उठा चुकी हूँ, तो ये कट के आया एक बटे दो गुना में पच्चीस बटे उनचास, पच्चीस बटे में फोर्टी नाइन को दो से गुना किया नाइन्टी एट। बेटा आपका एक sample paper कंप्लीट हो चुका है। अब हम आपको नेक्स्ट sample paper करवाएंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you very much.